हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने Pinus के लॉन्ग शूट की आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ा था। इसमें हम उसी से लगभग मिलता जुलता है Pinus के जो ड्वार्फ शूट है, बौनी शाखाएं हैं, उसके आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे। अगर आप शूट की स्ट्रक्चर देखते हैं, जो कि मैंने आपको मॉर्फोलॉजी में भी दोनों की बताई थी कि लॉन्ग शूट और ड्वार्फ शूट में क्या थोड़ा सा अंतर होता है, ऐसे ही इनकी एनाटॉमी में बहुत कम अंतर होता है, क्योंकि दोनों ही सूट के ही पार्ट हैं, दोनों ही एरियल पार्ट हैं, तो इनकी एनाटॉमी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। इसलिए यहाँ पर हम केवल वो ही चीज़ें देखेंगे जो लॉन्ग और ड्वार्फ शूट की डिफरेंसेस को दिखाएगा। अर्थात पूरा की पूरा जो हूबहू जो दोनों में सेम है उसको रिपीट करने का कोई मतलब नहीं बनता। तो यहाँ पर हम सिर्फ उतना देखेंगे कि लॉन्ग और ड्वार्फ शूट में बेसिक डिफरेंस क्या है उनकी एनाटॉमी यानी आंतरिक संरचना में। आंतरिक संरचना से मतलब वही तीन भाग, मीन्स एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और स्टील, इन तीनों में अगर कोई डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है, तो वही हम यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करेंगे। बहुत छोटा सा ये टॉपिक है, आइए स्टार्ट करते हैं। पहले सबसे पहले जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम बात करेंगे यंग ड्वार्फ शूट के ट्रांसवर्स सेक्शन की। जब हम बौनी शाखा का ट्रांसवर्स सेक्शन काटते हैं तो उसमें हम पाते हैं कि आमतौर पर ये लगभग सिमिलर होती है जो लॉन्ग यंग शूट है उससे। हमने जो पिछले वीडियो में देखा था यंग शूट की जो लॉन्ग यंग शूट होता है उसकी एनाटॉमी ऑलमोस्ट उसके ही जैसी होती है, लेकिन जो कुछ डिफरेंसेस हैं वो पहला डिफरेंस आपको नज़र आएगा रेंजन कैनाल्स में। वहाँ आपने देखा था कि रेंजन कैनाल्स लगभग हर भाग में पाई जाती हैं और संख्या में काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो अगर यहाँ इस ड्वार्फ शूट की बात करेंगे तो यहाँ पर जो रेंजन कैनाल्स हैं उनका नंबर कंपैरेटिवली लेस होता है, कम पाया जाता है, और बेसिकली छः इसमें रेंजन कैनाल्स आपको नज़र आती हैं। यद्यपि ये जो नंबर है जो मैं बता रहा हूँ कि रेंजन कैनाल्स की संख्या छः होती है, ये स्पीसीज टू स्पीसीज वेरी भी करती है, अर्थात ज़रूरी नहीं है सारी की सारी जातियों में रेंजन कैनाल्स छः ही नज़र आएँ, लेकिन नॉर्मली छः नज़र आती हैं, जबकि जो लॉन्ग सूट था उसमें बहुत सारी संख्या में पाई जाती हैं। तो पहला डिफरेंस आप रेंजन कैनाल्स का देख रहे हैं। दूसरा आप यहाँ पर देखते हैं कि जो नंबर ऑफ वेस्कुलर बंडल्स है उसमें भी थोड़ा डिफरेंस मिलता है। यहाँ पर जो नंबर ऑफ वेस्कुलर बंडल्स है वो भी ऑलमोस्ट सिक्स ही पाए जाते हैं, जबकि वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि दस तक संख्या हो सकती है, पाँच से दस, जबकि यहाँ पर जो ज़्यादातर देखने को मिलते हैं वो छः, लेकिन फिर भी ये भी अलग-अलग जातियों में इनकी संख्या अलग-अलग हो सकती है। इसके अलावा pith in dwarf shoot is comparatively smaller than the long shoot. यहाँ पर भी जो पिथ है वो लॉन्ग सूट के कंपैरिजन में और भी छोटा होता है। ऑलरेडी वहाँ भी नैरो पिथ था, लेकिन इसमें भी और स्मॉलर होता है कंपैरेटिवली लॉन्ग शूट के। ऐसे ही अगर आप वेस्कुलर बंडल्स को देखेंगे तो वेस्कुलर बंडल्स ऑलमोस्ट एक जैसे ही होते हैं, चाहे वो लॉन्ग शूट है या ड्वार्फ शूट है। Means conjoint, collateral, open and endarch. जिस प्रकार से आपने लॉन्ग शूट में वेस्कुलर बंडल्स का टाइप देखा था, एग्जैक्टली यहाँ पर भी वेस्कुलर बंडल्स उसी प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा आपने देखा कि डिफरेंस यंग ड्वार्फ शूट में नहीं है। अब आप देखते हैं कि इसका जो ओल्ड स्ट्रक्चर है, यानी ओल्ड ड्वार्फ शूट की जो संरचना है वो किस प्रकार की है। तो यहाँ पर भी आप काफ़ी कुछ इसमें वैसा ही देखेंगे जैसा लॉन्ग शूट में पाई जाती है। मीन्स जो सेकेंडरी ग्रोथ के दौरान जो स्ट्रक्चर में अंतर आता है वो यहाँ पर भी देखने को मिलता है। पहले ही पॉइंट में आप पढ़ पा रहे हैं, it is also similar to old long shoot in many aspects. कई जो ऐसे तरीके हैं जिनमें ये वैसे की वैसी मिलती है, लेकिन अगर कोई एक दो डिफरेंसेस हैं तो वो आप आराम आराम से इसमें देख सकते हैं। जैसे कि सेकंड पॉइंट में आप पढ़ पा रहे हैं cork, cork cambium and secondary cortex are not normally present, but the epidermis surrounded extremely by scaly leaves and followed internal by uh, multi-layered cortex. तो यहाँ पर जो मैंने आपको लॉन्ग शूट की स्ट्रक्चर में बताया था कि जो आउटर लेयर्स होती हैं, आउटर रीजन होता है, उसमें बेसिकली कॉर्क कैम्बियम अपनी एक्टिविटी पूरी तरह से करती है। कॉर्क कैम्बियम बाहर की ओर कॉर्क बनाती है और अंदर की ओर सेकेंडरी कॉर्टेक्स। तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि ये एग्जैक्टली वैसे नहीं होते जैसे कि लॉन्ग शूट में पाए जाते हैं। यहाँ पर आमतौर पर एपिडर्मिस स्केली लीव्स से घिरी पाई जाती है। एपिडर्मिस जो होती है उसके ऊपर स्केली लीव्स पाई जाती हैं, उनसे ये नॉर्मली सराउंडेड रहती है। तो यहाँ पर जो कॉर्क है वो वैसा नहीं बनता जैसा लॉन्ग शूट में बनता है। इसके अलावा एक डिफरेंस यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है, inner to the cortex is crushed primary phloem, secondary phloem, cambium and secondary xylem with medullary ridges, और प्रोटोजाइलम is endarch. Protoxylem वहाँ पर भी एंडार्क था, यहाँ पर भी एंडार्क है। इसके अलावा जो सेकेंडरी कॉर्टेक्स है इसमें प्राइमरी फ्लोएम पाया जाता है। प्राइमरी जाइलम जो है ये थोड़ी क्रस्ट स्ट्रक्चर में आ जाते हैं। वजह वही है जो नीचे वेस्कुलर कैम्बियम थी। वेस्कुलर कैम्बियम दोनों सेकेंडरी टिश्यूज बनाती है, मीन्स बाहर की ओर सेकेंडरी फ्लोएम बनाएगी तो अंदर की ओर सेकेंडरी जाइलम बनाएगी। तो वेस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी की बात कर रहा हूँ मैं, कॉर्क कैम्बियम की नहीं। कॉर्क कैम्बियम की एक्टिविटी यहाँ पर उतनी नहीं होती, लेकिन वेस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी प्रॉपर होती है, जिससे बाहर की ओर सेकेंडरी फ्लोएम और अंदर की ओर सेकेंडरी जाइलम बनता है। जब ये सेकेंडरी फ्लोएम और सेकेंडरी जाइलम बनते हैं तो अपने रिलेवेंट प्राइमरी टिश्यूज पर प्रेशर डालते हैं और उनको काफ़ी हद तक क्रश कर देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो एक स्मॉल पिथ प्रेजेंट होता है उसमें टेनिन सेल्स भी पाई जाती हैं, जबकि वहाँ पर आपने देखा था कि जो पिथ है उसमें इस प्रकार की सेल्स नॉर्मली नहीं पाई जाती। तो ये कुछ एक डिफरेंस हैं जो यंग और ड्वार्फ शूट में आप देख पाएंगे। बाकी बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर में अंतर नहीं है, ऑलमोस्ट इनकी जो स्ट्रक्चर है वो सेम है। डायग्राम आप इसमें देख पा रहे हैं, उसमें भी मैंने डायग्राम आपको डाला हुआ है। दोनों डायग्राम आप देखकर उनकी कंपैरेटिव स्टडी करेंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पर अंतर तो है लेकिन वो बड़ा अंतर नहीं है जिसके द्वारा हम ये कह सकें कि लॉन्ग और ड्वार्फ शूट में कोई बहुत अंतर होता है। इसलिए कई बार तो आ, इनकी अलग-अलग एनाटॉमी बताई भी नहीं जाती, मीन्स सिर्फ इस ऐसे बात कर लेते हैं कि anatomy of stem, not young and long and dwarf. सिर्फ सिंपली हम ये भी कह सकते हैं कि Pinus के स्टेम की आंतरिक संरचना को समझाइए। तो अगर इस प्रकार से संरचना पूछी जाती है तो आप नॉर्मल जो स्ट्रक्चर्स हैं उनके बारे में ही बताएंगे, अलग-अलग करके बताने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं रह जाती है और बहुत ज़्यादा इसमें अंतर भी नहीं है। दोनों को आप एक बार पढ़िए और वीडियो में देखकर डायग्राम को कंपेयर करिए तो आपको ये समझ में आ जाएंगे। Thank you.